तो आप किस तरीके से एक मल्टी टूल वेबसाइट क्रिएट कर कर उसको Adsterra से Monetize कर सकते हैं, आज मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, एक मल्टी टूल वेबसाइट क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको गूगल AI स्टूडियो के ऊपर आना है और इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। जैसे आप गूगल AI स्टूडियो के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लें, उसके बाद आपको इसके चैट सेक्शन के ऊपर आना है एंड मॉडल के अंदर आपको यहाँ पर जेमिनी 2.5 प्रो को चूज़ कर लेना है, जो कि कोडिंग के लिए बेस्ट माना जाता है। जैसे आप गूगल AI स्टूडियो के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लें, नेक्स्ट स्टेप में आपको हमारे Telegram Channel या Whatsapp Channel के ऊपर जाना है एंड यहाँ पर आपको प्रॉम्प्ट मिल जाएगी जिसका यूज़ कर कर हम यहाँ पर मल्टी टूल वेबसाइट क्रिएट करने वाले हैं। तो सिंपली आपको हमारे चैनल के ऊपर जाना है एंड यहाँ पर आपको प्रॉम्प्ट मिल जाएगी, इसको आपको कॉपी कर लेना है। इस तरीके से आपको इसको काफ़ी सारा कॉपी कर लेना है। काफ़ी बड़ा कोड है, काफ़ी बड़ा प्रॉम्प्ट है, तो इसको आपको कम्प्लीटली यहाँ पर कॉपी कर लेना है। अगेन आपको गूगल AI स्टूडियो के ऊपर आना है एंड यहाँ पर आपको इसको कॉपी एंड पेस्ट करना है, रन इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब गूगल AI स्टूडियो यहाँ पर वर्क करना स्टार्ट कर देगा और कुछ ही मिनटों में आपको यहाँ पर कोड बना कर दे देगा, जिसका यूज़ कर कर हम यहाँ पर मल्टी टूल वेबसाइट क्रिएट करने वाले हैं। तो गूगल AI स्टूडियो ने यहाँ पर वर्क करना स्टार्ट कर दिया है। करीब 5 से लेकर 6 मिनट का आपको यहाँ पर वेट करना है और उसके बाद आपके कोड्स यहाँ पर बन के रेडी हो जाएंगे, जो कि मैंने ऑलरेडी यहाँ पर बना रखे हैं। तो मैं यहाँ पर जाऊँगा एंड यहाँ से आपको कोड को कॉपी करना स्टार्ट करना है। काफ़ी लंबा चौड़ा कोड है, थोड़ा तो ज़्यादा से ज़्यादा कोड आपको कॉपी करना है, मतलब पूरा कोड आपको कॉपी कर लेना है। काफ़ी लंबा चौड़ा है तो काफ़ी समय आपको लगने वाला है। तो यहाँ पर इसको मैं कम्प्लीटली कॉपी कर लेता हूँ। ओके, तो इसको मैं कॉपी करता हुआ जा रहा हूँ एंड you can see इसको मैं कॉपी कर रहा हूँ। काफ़ी लंबा चौड़ा कोड है एंड इसको आपको यहाँ तक कॉपी करना है। कहाँ तक? यहाँ तक कॉपी करना है। ओके, कॉपी कर लिया। अब हमें यहाँ पर टेस्ट करना है कोड हमारे यहाँ पर वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। उसी के बाद ही हम यहाँ पर अपनी वेबसाइट को क्रिएट करने वाले हैं। कोड वर्क कर नहीं कर रहा है, टूल्स जो हमने बनाए वो वर्क करने कर रहे हैं, सब कुछ हम यहाँ पर चेक करने वाले हैं। तो चेक करने के लिए आपको अपने कंप्यूटर के डेस्कटॉप के ऊपर जाना है, मीन्स होम पेज के ऊपर जाना है, राइट क्लिक करना है, न्यू इसके ऊपर क्लिक करना है, टेक्स्ट डॉक्यूमेंट इसके ऊपर क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर इसको ओपन करना है, कोड को कॉपी एंड पेस्ट करना है, फाइल इसके ऊपर क्लिक करना है, सेव एज इसके ऊपर क्लिक करना है, डेस्कटॉप को चूज़ करना है एंड यहाँ पर आपको टाइप कर देना है index dot H T M L. इस प्रकार से आपको यहाँ पर टाइप करना है, सेव इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको होम पेज के ऊपर आना है, रिफ्रेश करना है। यहाँ पर आपको इसका ऑप्शन दिखाई देगा, इसको आपको ओपन कर लेना है विद क्रोम।
एंड you can see हमारी मल्टी टूल वेबसाइट यहाँ पर क्रिएट हो चुकी है, जो कि इस प्रकार से यहाँ पर दिखाई दे रही है। एंड टूल्स भी यहाँ पर प्रॉपरली वर्क कर रहे हैं। तो कहने का मतलब ये है कोड हमारे यहाँ पर वर्क कर रहा है, प्रॉम्प्ट हमारा यहाँ पर वर्क कर रहा है और हमारी वेबसाइट यहाँ पर बनकर रेडी हो चुकी है। ओके, अब हम अपनी वेबसाइट को होस्ट करने वाले हैं। तो होस्ट करने के लिए हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं Blogger का। तो सिंपली आपको जाना है Blogger के ऊपर और इसके ऊपर आपको अपनी मल्टी टूल वेबसाइट क्रिएट कर लेना है। तो वेबसाइट क्रिएट करने के लिए आपको यहाँ पर आना है एंड यहाँ पर आपको न्यू ब्लॉग इसके ऊपर क्लिक करना है, वेबसाइट का टाइटल डाल देना है, जैसे कि मैं डाल देता हूँ यहाँ पर मल्टी टूल वेबसाइट। इस प्रकार से यहाँ पर मैंने इसका टाइटल डाल दिया है। नेक्स्ट इसके ऊपर क्लिक करना है, एड्रेस डाल देना है। तो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ मल्टी टूल वेबसाइट और चेक करते हैं एड्रेस यहाँ पर अवेलेबल है या नहीं है। तो एड्रेस यहाँ पर अवेलेबल है। अब मैं सेव इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा और वेबसाइट बनकर यहाँ पर रेडी हो जाएगी। अब हमें यहाँ पर अपने कोड को होस्ट करना है, तो उसके लिए आपको थीम के ऊपर जाना है। Then यहाँ पर आपको इसका ऑप्शन दिखाई देगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। स्विच टू फर्स्ट जनरेशन इसके ऊपर क्लिक कर देना है। स्विच विदाउट बैकअप इसके ऊपर क्लिक करना है। अब आपके सामने एडिट एच टी एम एल का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ से कंप्लीट कोड को आपको डिलीट कर देना है, अपने वाले कोड को कॉपी एंड पेस्ट कर देना है, then save इसके ऊपर क्लिक कर देना। अब हम यहाँ पर टेस्ट करेंगे कि हमारे कोड यहाँ पर होस्ट हुए हैं या नहीं हुए हैं। तो मैं बैक इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा, व्यू ब्लॉग इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा एंड you can see हमारे कोड यहाँ पर होस्ट हो चुके हैं और हमारी वेबसाइट कुछ इस प्रकार से यहाँ पर दिखाई दे रही है। टूल्स भी यहाँ पर प्रॉपरली वर्क कर रहे हैं। जैसे मैं प्रत्येक टूल के ऊपर क्लिक करता हूँ तो प्रत्येक टूल यहाँ पर प्रॉपरली वर्क कर रहे हैं। तो वेबसाइट तो मेरी बनकर रेडी हो चुकी है। अब मुझे अपनी वेबसाइट के अंदर Ads को ऐड करना पड़ेगा ताकि मैं अपनी वेबसाइट से रेवेन्यू जनरेट कर सकूं। तो ऐड ऐड करने के लिए सबसे पहले आपको अपनी वेबसाइट को Adsterra के अंदर जोड़ना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको यहाँ पर आना है, यहाँ से आपको अपनी वेबसाइट के वेब एड्रेस को कॉपी कर लेना है, Adsterra के ऊपर जाना है, इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है, फिर पब्लिशर के अंदर आपको लॉगिन कर लेना है। जैसा पब्लिशर के अंदर लॉगिन करेंगे तो आपके सामने न्यू इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पर ऐड वेबसाइट का ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, वेबसाइट के एड्रेस को डाल देना है, कैटेगरी चूज़ करना है, बैनर इसको चूज़ करना है, बैनर साइज चूज़ करना है, ऐड इसके ऊपर क्लिक कर देना है। वेबसाइट आपकी यहाँ पर ऐड हो जाएगी और एक से लेकर तीन मिनट में आपकी वेबसाइट यहाँ पर एक्टिव हो जाएगी। तो अभी वेबसाइट हमारी पेंडिंग है और एक से लेकर तीन मिनट के अंदर हमारी वेबसाइट यहाँ पर क्या हो जाएगी, प्रॉपरली ऐड हो जाएगी। उसके बाद हम यहाँ पर अपनी कोड्स जनरेट करेंगे, वेबसाइट के अंदर ऐड करेंगे, वेबसाइट्स पे ऐड दिखनी स्टार्ट होगी एंड वहाँ से हम रेवेन्यू बना पाएंगे। तो मैं रिफ्रेश कर देता हूँ और चेक करता हूँ कि यहाँ पर पेंडिंग स्टेटस एक्टिव स्टेटस में चेंज हुआ है कि नहीं हुआ है। ओके, तो यहाँ पर मेरा पेंडिंग स्टेटस एक्टिव स्टेटस में चेंज हो चुका है, तो मैं इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। यहाँ पर मेरी जो एड यूनिट थी वो भी एक्टिव हो चुकी है। अब मैं गेट कोड इसके ऊपर क्लिक करूँगा, यहाँ से कोड को कॉपी करूँगा। अगेन आपको अपनी वेबसाइट के ऊपर आना है, एडिट एच टी एम एल इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको बॉटम में जाना है एंड जहाँ पर आपका कोड एंड होता है वहाँ तक आपको जाना है एंड वहाँ पर आपको अपनी स्क्रिप्ट को कॉपी एंड पेस्ट कर देना है। स्क्रिप्ट का मतलब ये है जो कि आपने यहाँ पर अपनी ऐड के लिए कोड जनरेट किए ना, उसको आपको वहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर देना है। अब कहाँ पर करना है वो भी ध्यान से देख लेना, नहीं तो आपकी वेबसाइट के अंदर ऐड दिखाई नहीं देगी। तो आपको इसको ऐड करना है बॉडी के नीचे, तो बॉडी इसके ऊपर क्लिक करना है, एंटर इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपने स्क्रिप्ट को कॉपी एंड पेस्ट कर देना है, then save इसके ऊपर क्लिक कर देना है। आपकी वेबसाइट के अंदर कोड ऐड हो चुके हैं। अब मैं यहाँ पर चेक करूँगा कि जो मैंने कोड यहाँ पर ऐड किया है, मीन्स जो ऐड मैंने यहाँ पर ऐड की है, क्या वो दिखाई दे रही है या नहीं दे रही है। तो उसके लिए भी आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, उसी के बाद ही आपकी ऐड यहाँ पर दिखाई देनी स्टार्ट होगी। तो मैं अगेन we blog इसके ऊपर क्लिक करूँगा एंड यहाँ पर मेरी वेबसाइट ओपन हो चुकी है एंड जो मैंने यहाँ पर ऐड ऐड की थी वो यहाँ पर दिखाई देनी स्टार्ट हो चुकी है। तो इस प्रकार से आप यहाँ पर अपनी वेबसाइट क्रिएट कर सकते हैं और आप यहाँ पर अपनी ऐड को भी ऐड कर सकते हैं। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट की बात करते हैं कि आपको अपनी वेबसाइट के ऊपर ट्रैफिक कैसे लेके आना है, क्योंकि जब तक आप अपनी वेबसाइट के ऊपर ट्रैफिक नहीं लेके आएंगे तब तक आप यहाँ पर रेवेन्यू जनरेट नहीं कर पाएंगे। तो आपको अपनी वेबसाइट के ऊपर ट्रैफिक लेकर आना है। तो वेबसाइट के ऊपर ट्रैफिक लाने के लिए आप यहाँ पर हमारे चैनल का यूज़ कर सकते हैं। तो सिंपली आपको हमारे चैनल के ऊपर जाना है, प्लेलिस्ट के ऊपर क्लिक करना है। Free Traffic की बहुत सारी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, सभी प्लेलिस्ट को देख लेना है। आपको यहाँ पर 200 से भी ज़्यादा ट्रैफिक सोर्स की नॉलेज बन जाएगी, उनके ऊपर आपको अपनी वेबसाइट को प्रमोट करना है, हज़ारों में ट्रैफिक लेके आना है। जितना ट्रैफिक आपकी वेबसाइट के ऊपर आएगा उतनी ही आपकी यहाँ पर रेवेन्यू जनरेट हो सकती है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर मल्टी टूल वेबसाइट क्रिएट करना है, Adsterra के माध्यम से Monetize करना है और फाइनली आपको अपनी वेबसाइट पर ट्रैफिक लेके आना है ताकि आप यहाँ पर एड यूनिट का फ़ायदा उठा सकें और आप यहाँ पर रेवेन्यू जनरेट कर सकें। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर अपनी मल्टी टूल वेबसाइट को क्रिएट कर लिया है। I hope आपको आज का मेथड समझ आया होगा, कैसे आपको मल्टी टूल वेबसाइट क्रिएट करना है वो भी आपको समझ में होगा। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है, मल्टी टूल वेबसाइट बनानी आई है, तो मैं आपसे यहाँ पर रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो के ऊपर कम से कम हंड्रेड लाइक्स लेके आएँ ताकि इसी टाइप का ओसम कंटेंट हम आपके साथ शेयर कर पाएँ।